Hello everyone, first of all welcome to our YouTube channel. In this video we will discuss the Born Oppenheimer approximation and degree of freedom. जैसे ही आपको पता है हमने सिलेबस डिस्कस किया था पहले तो जो bsc Third year का हमने फिफ्थ सेमेस्टर का सिलेबस डिस्कस किया था physical chemistry का, जो कुछ स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट थी कि उनके सिलेबस को कंप्लीट किया जाए। तो उसमें हमने सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन देख लिया था, जैसे हमने स्टार्ट किया था spetroscopy वाला चैप्टर जिसमें आपको वाइब्रेशनल, रोटेशनल ये हमें पढ़ने हैं। तो सबसे पहले हमने उसका इंट्रोडक्शन देता कि spetroscopy है क्या, स्पेक्ट्रम ऑफ spetroscopy, उसका ओरिजिन वगैरह हमने देख लिया था, इसमें हम क्या-क्या टर्म्स पढ़ने वाले हैं। और जो हम टॉपिक वाइज ही देख रहे हैं, जो आपका सिलेबस है वही टॉपिक, इसमें बीच में सिग्नल टू नॉइज रेशियो वगैरह कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक वो आपके काम के नहीं है। आप इंटरेस्टेड हो तो आप उनको देख सकते हो, नहीं आप सिलेबस के ओरिएंटेड अब वीडियोस चल रही हैं तो मैं सिलेबस के ओरिएंटेड ही बना रही हूँ। तो उसमें आपका नेक्स्ट टॉपिक है Born Oppenheimer approximation, then third topic है आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है। तो जो बोर्न ओपेनहाइमर अप्रोक्सीमेशन ना, इसकी वीडियोस मैंने पहले भी बनाई हुई है एक, वो आप देख लेना। अब हम फिर से इसको डिस्कस कर देते हैं कि क्या बोलता है बोर्न ओपेनहाइमर अप्रोक्सीमेशन एक्चुअली में है क्या। और इससे पहले हम टू टर्म्स आपको बता देते हैं कि जैसे हमने spetroscopy का देख लिया कि क्या होता है कि इंटरेक्शन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के साथ, फिर हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन उसकी कुछ करैक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टीज़ भी देख ली क्या होती हैं, स्पीड ऑफ लाइट, मैचिंग वगैरह। अब ये टू टर्म्स तो आपको पता ही है कि एब्जॉर्प्शन एंड एमिशन, ठीक है, क्या एब्जॉर्प्शन एंड एमिशन स्पेक्ट्रा। अब देखो एब्जॉर्प्शन आपको पता होना चाहिए spetroscopy पढ़ रहे हो तो क्या मतलब है। एब्जॉर्प्शन मान लो आपका ये ग्राउंड स्टेट है, ये आपका एक्साइटेड स्टेट है, ये ग्राउंड स्टेट मान लो आपका ये एक्साइटेड स्टेट है। अब ग्राउंड से एक्साइटेड में जाएगा कुछ एनर्जी को ऑब्जर्व करके, हमने मान लिया कि इसमें वो लाइट, तो ये तो हो गया एब्जॉर्प्शन। एमिशन कब होता है, जब वो एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में आए, जब लॉस करके आ रहा है, किसी भी फॉर्म में हो सकता है वो हीट की फॉर्म में अनदर, तो वो एमिशन होता है। एब्जॉर्प्शन एनर्जी को ऑब्जर्व कर रहा है, यहाँ पे एमिशन लॉस कर रहा है। देखो बोर्न ओपन अप्रोक्सीमेशन ने इन्होंने क्या अप्रोक्स, देखो नाम से ही सजेस्ट हो रहा है कि बोर्न ओपेनहाइमर एक साइंटिस्ट था, उन्होंने क्या अप्रोक्सीमेशन लगाई थी। जैसे हम कोई भी चीज़ नहीं देते हाइपोथेसिस करते हैं वैसे, तो सिंपल इसने पहले तो ये बोला कि कोई भी मॉलिक्यूल मान लो, जैसे ए मॉलिक्यूल मान लिया हमने कोई भी, तो हर एक मॉलिक्यूल के पास चार डिफरेंट टाइप ऑफ एनर्जी, देखो हमारी बॉडी में लगा लो वैसे आप देख लो नेचर में भी, तो हर एक मॉलिक्यूल के पास में डिफरेंट टाइप ऑफ एनर्जी होती है। वो रोटेशनल एनर्जी हो सकती है, वो काइनेटिक हो सकती है, देखो मूव कर रहा है तो काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं, हाइट पे है तो एक पोटेंशियल एनर्जी हम बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी बोलते हैं, रोटेशनल, वाइब्रेशनल, ट्रांसलेशन, इस टाइप से। तो जो मेनली हम बोलते हैं एक मॉलिक्यूल के पास टोटल आपके फोर टाइप ऑफ एनर्जी हैं, ठीक है। तो पहली है आपके, हम बोलते हैं कि आपका एक ट्रांसलेशनल एनर्जी है, ठीक है, और सेकंड हम बोलते हैं कि उसके पास आपका रोटेशनल एनर्जी है, थर्ड हम उसको बोलते हैं कि आपके पास वाइब्रेशनल एनर्जी है, एंड फोर्थ हम ये बोलते हैं कि आपके पास इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी है।
Electron translational energy, rotational energy, vibrational and electronic energy, ठीक है। और अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि ट्रांसलेशनल तो सिंपल ट्रांसलेशनल मोशन की वजह से होगी, ठीक है, या सेंटर मतलब ग्रेविटी मॉलिक्यूल की चेंज हो रही है या नहीं। रोटेशनल जब मॉलिक्यूल अपनी एक्सिस के रोटेट कर रहा है, वो रोटेट कर रहा है परपेंडिकुलर, जो भी इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है ना उसके, वो आप देख लेना क्या है। वाइब्रेशनल वाइब्रेटरी मोशन होता है जब आपका पीरियडिक मोशन होता है ना, उसमें वाइब्रेशन चलता है। इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी आपका इलेक्ट्रॉनिक इंटरेक्शन से होती है कोई भी मॉलिक्यूल्स में। जब इलेक्ट्रॉन आपका ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जाता है ना, एनर्जी का एब्जॉर्प्शन करके, तब आपके पास इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी आती है। तो बोर्न ओपेनहाइमर ने क्या बोला कि जो टोटल एनर्जी मॉलिक्यूल का है ना वो सम है, जैसे ट्रांसलेशनल, रोटेशनल, वाइब्रेशनल, इलेक्ट्रॉनिक, इस अप्रोक्सीमेशन में लिख सकते हैं। तो टोटल ऑफ ई को हम लिख सकते हैं E translational, E of rotational plus में ई ऑफ वाइब्रेशनल प्लस में ई ऑफ इलेक्ट्रॉनिक। ये बोर्न ओपेनहाइमर ने बोला था कि हम ऐसे बता सकते हैं कि कोई भी मॉलिक्यूल है उसके पास टोटल एनर्जी इक्वल टू होगी translational, rotational, vibrational and electronic energy, ठीक है। अब एक टर्म एनर्जी का ऑर्डर क्या रहता है आपका, सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी, देन होती है आपके वाइब्रेशनल, देन होती है आपके रोटेशनल, लास्ट में होती है आपका ट्रांसलेशनल। और ये भी मैंने बताया था कि एक मॉलिक्यूल है जैसे वो इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी, उसके अंदर क्या होता है आपका वाइब्रेशन होते हैं, वाइब्रेशन के अंदर आपका रोटेशन, रोटेशन में ट्रांस, तो एनर्जी बीच में जैसे उसका ओरिजिन ऑफ था ना उसमें ये एनर्जी का ऑर्डर होता है। इलेक्ट्रॉनिक की सबसे ज़्यादा एनर्जी होता है, आपने ट्रांजिशंस में भी देखा होगा। जैसे हमने क्या किया था यूवी spetroscopy को डिस्कस किया था, उसमें हम इलेक्ट्रॉनिक आपका एनर्जी से ट्रांजिशन देखते थे, सबसे ज़्यादा एनर्जी किसका सिग्मा टू सिग्मा स्टार की सबसे ज़्यादा है। वाइब्रेशनल जैसे हम आईआर में देखते हैं रोटेशनल वगैरह, ट्रांसलेशन की सबसे एनर्जी कम होती है। ये हमारा एनर्जी का ऑर्डर है। अब हमें पता है कि जो ट्रांसलेशनल एनर्जी होती है ना वो बिल्कुल कम होती है मॉलिक्यूल्स में, मतलब ना इनकी बजाय वो नेग्लिजिबली होती है। मान लो एक टर्म आपके पास वन थाउजेंड थाउजेंड एक zero point zero zero one, इस टर्म को इसमें ऐड करेंगे तो कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, तो इसको हम नेगलेक्ट कर सकते हैं इसको। तो आप ट्रांसलेशन को नेगलेक्ट करते तो किसका टोटल आपका आना जाएगा, ई ऑफ टोटल किसके इक्वल आ गया आपका रोटेशनल के प्लस में आपका वाइब्रेशनल के प्लस में आपका इलेक्ट्रॉनिक के। जब ट्रांसलेशनल को इसको इसी में ये बोर्न ओपेनहाइमर अप्रोक्सीमेशन था ना, उसी ने बताया था ये। पहले उसने बताया कि टोटल एनर्जी, फिर उसने बताया कि हम ट्रांसलेशन को नेगलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि इसकी एनर्जी बहुत स्मॉल होती है इनके कंपेयर में, तो टोटल एनर्जी को हम इस टाइप से रखेंगे। ये उसने अप्रोक्सीमेशन किया था, ठीक है। चेंज निकालोगे आप टाइप ऑफ कितने में, तो डेली निकालोगे, डेली रोटेशन कितना है, वाइब्रेशन कितना है, इलेक्ट्रॉनिक कितना है। कोई भी मॉलिक्यूल की टोटल निकालनी है तो इनकी वैल्यू होगी, उनका सम करते होंगे टोटल निकल आएगी, ठीक है। जैसे हम रोटेशनल देखेंगे कि जब कोई भी मॉलिक्यूल है आपका एनर्जी को अब्जॉर्ब किया, रोटेशनल आपका माइक्रोवेव रीजन से होता है, ये आपको पता है। इलेक्ट्रॉनिक जैसे हम यूवी वाले में देखते हैं ट्रांजिशंस होती हैं इसमें, जैसे हम रमन स्पेक्ट्रा देखते हैं, उसमें दोनों को डील करते हैं। रमन आगे डिस्कस करेंगे हम डिटेल से, उसमें वाइब्रेशनल भी होती हैं, रोटेशनल ट्रांजिशंस भी होती हैं। जैसे हमने एनएमआर देखते हैं हम, उसमें न्यूक्लियर स्पिन चेंज होती है, एनर्जी लेवल्स वगैरह। तो अलग अलग spetroscopy के अलग अलग पैरामीटर्स होते हैं, उनको हम डिस्कस करने वाले हैं इसमें जो भी हमें पढ़ने हैं। फिर कुछ सिलेक्शंस रूल भी होती हैं, ये आपने पढ़े होंगे, मैंने डिस्कस भी किए हैं शायद पहले भी किसी अनदर वीडियोस में, कि जो सिलेक्शन रूल होते हैं spetroscopy में, कि हम बोलेंगे कि ये एरिया है वो आपका अलाउ होगा ये, तो दो, दो, दो रूल आपने पढ़े होंगे। एक होता है आपका स्पिन सिलेक्शन रूल, एक होता है आपका लेपोर्टे सिलेक्शन रूल, ठीक है, स्पिन और एक लेपोर्टे फॉरबिडन बोल सकते हो आपका, सुना होगा आपने स्पिन अलाउड ट्रांजिशन है, ये स्पिन आपका फॉरबिडन है, अलाउ मतलब वो होगी पॉसिबल, फॉरबिडन मतलब नहीं होगी। तो स्पिन अलाउड ट्रांजिशन कब होगी, जहाँ पे डेल एस जीरो हो, ठीक है, डेल एस जीरो हो तो उसको हम स्पिन अलाउ बोलते हैं। और लेपोर्टे अलाउ कब बोलते हैं हम उसको, जहाँ पे डेल एल की वैल्यू प्लस माइनस वन। इसका मीनिंग क्या है, डेल एस का मतलब ये है कि मान लो आप ग्राउंड स्टेट ये है, ये एक्साइटेड स्टेट है, ये एस वन मान लो एस टू, इसकी स्पिन मान लो आप प्लस वन बाई टू है और इसकी भी स्पिन इतनी है। अब इनका चेंज निकालोगे, डेल एस कैसे निकालोगे change, S two minus S one तो one by two minus one by two zero. Means अगर दो ट्रांजिशन की स्पिन अगर सेम है आपके पास, तब आपके पास डेल एस जीरो आएगा, तो वो तो आपकी कौन सी कंडीशन होगी, अलाउ। मान लो आपका एक spin plus one by two यहाँ पे है आपके पास माइनस वन बाई टू या माइनस वन मान लो समथिंग अनदर, अगर वो चेंज हो रही है आपके स्पिन, जब ट्रांजिशन कर रहा है मॉलिक्यूल, स्पिन अगर चेंज हो रही है तो वो नॉन जीरो वैल्यू आएगी, मीन्स वो आपका फॉरबिडन होगी वो ट्रांजिशन, ठीक है। ये कुछ रूल्स हैं, ये यहाँ पर स्पिन सिलेक्शन रूल बोलते हैं इसको। Then आता है आपका लेपोर्टे सिलेक्शन रूल, उसमें क्या होता है आपका डेल एल की वैल्यू, जैसे हम एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू देखते हैं ना, वो आपका जीरो नहीं होनी चाहिए, मीन्स चेंज होनी चाहिए, उसकी वैल्यू प्लस या माइनस वन होनी चाहिए, ठीक है। जैसे हम I R के लिए देखते थे कि आपके पास जो डेल म्यू नॉन जीरो होना चाहिए, कि उसमें चेंज होना चाहिए कुछ भी, ठीक है। जैसे हम डायपोल मोमेंट का चेंज देखते थे I R के लिए, तो ये तो सिंपल टोटल spetroscopy जो सिलेक्शन रूल है उसके लिए होता है आपका कि अलाउ हुआ है, फॉरबिडन है, फॉरबिडन मतलब कोई रेस्ट्रिकेशन लगी हुई है उसके ऊपर, ठीक है। तो ये सिंपल रूल है। आगे देखते हैं हम इसको, ठीक है। ये तो हमने सिंपल होता था जनरल। अब आपको रोटेशनल, वाइब्रेशनल, रमन के लिए करना है, तो अगर वाइब्रेशनल है तो वहाँ पे डेल ई की वैल्यू, we की वैल्यू प्लस माइनस वन होनी चाहिए, वो हम आगे डिस्कस करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। ये बोर्न ओपनहाइमर अप्रॉक्सीमेशन था, ये हमने सिलेक्शन रूल बताया आपको, सिंपल पता होने चाहिए क्योंकि कई बार क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं आपका स्पिन अलाउड ट्रांजिशन है या फॉरबिडन है ऐसे। Then आपका नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है। देखो नाम से ही पता चलना कि, कि कितनी फ्रीडम कितनी है उसको मूवमेंट करने की। फ्रीडम हम बोलते हैं ना कि हम फ्रीडम है, आपको आज़ादी मिली है इसको, मतलब मॉलिक्यूल के ऊपर कोई रेस्ट्रिकेशन नहीं है, कोई बाउंडेशन नहीं है, वो आप फ्रीली आपका मूव कर सकता है, किसी भी डायरेक्शन में रोटेट कर सकता है, वाइब्रेट कर सकता है, कोई भी एक्सिस में जा सकता है। तो उसकी हम कितनी डिग्री ऑफ फ्रीडम है, डिग्री मतलब मेजर कर रहे हैं टर्म में हम कि वन है, टू है, थ्री है, फाइव है, सिक्स है, ऐसे।
तो वो अलग अलग मॉलिक्यूल्स में देखते हैं हम कि डायटोमिक मॉलिक्यूल में कितनी डिग्री ऑफ फ्रीडम होगी, ट्राई एटॉमिक में कितनी होंगी, ऐसे। वैसे ही हम इसको बताते हैं कि मतलब क्या होता है कि डिग्री ऑफ फ्रीडम वो कोऑर्डिनेट बोल सकते हो आप कि मतलब कोई भी मॉलिक्यूल है या मतलब कोई भी एटम है उसकी पोजीशन को स्पेसिफाई करने के लिए आपको और कुछ कोऑर्डिनेट की ज़रूरत होती है, तो उसको हम डिग्री ऑफ फ्रीडम बोलते हैं। जैसे हम मानते हैं कि तीन एक्सिस आपके पास, कि वो एक्स में जा रहा है आपका, मान लो आप वाई में जा रहा है आपका, या आप जेड में जा रहा है, तो आप बोल सकते हो इसको the number of component needed to specify करने के लिए द पोजीशन ऑफ जितने भी आप मास पॉइंट एटम के, उसको हम number of degree of freedom बोल देंगे। जैसे आपने सुना होगा कि लीनियर के लिए हम थ्री एन माइनस फाइव के फॉर्मूले से कैलकुलेट करते हैं और नॉन लीनियर के लिए three n minus six total degree of freedom का एक फार्मूला होता है, जर्नल सा है, सिंपल सा है। अब ये आपने देखा होगा लीनियर कौन से मॉलिक्यूल होते हैं, जैसे डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल है सारे लीनियर होंगे। जैसे हमारे पास है एच मान लिया आपने, या एच सी एल मान लो आप, जैसे एच सी एल है वो एक लीनियर मॉलिक्यूल है, कार्बोनिल मान लो, एच टू मान लो, तो एन का मतलब होता है टोटल नंबर ऑफ एटम कितने हैं उसमें, ठीक है। मान लो आप एच सी एल एटम कितने होंगे, टू हो गए, तो three into two six minus five equal to one, means यहाँ पे वन डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा। और अगर नॉन लीनियर मॉलिक्यूल है आपका, तब आपके पास कैसा हो जाएगा, three n minus six, n आपका टोटल नंबर ऑफ एटम होंगे और इस फॉर्मूले रखोगे आप डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू कैलकुलेट कर दोगे, ठीक है। तो ये तो सिंपल सा फॉर्मूला है, इसकी हेल्प से आप निकाल सकते हो कि लीनियर के लिए कितनी होगी, नॉन लीनियर फॉर एग्जांपल आप वाटर मान लो, वाटर के लीनियर शेप नहीं होती, ठीक है, थोड़ा बेंट होता है ये आपका, तो एन कितना हो गया यहाँ पे थ्री होगा, तो यहाँ पुट कर दोगे three into three nine, nine minus six equal to three, तो means three degree of freedom आ गए। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम बहुत ही ईजी होता है, इसके लिए आपको बस ये टू फॉर्मूले पता होने चाहिए कि लीनियर कौन से के लिए लगेगा, ये नॉन लीनियर कौन से, और एन क्या है टोटल नंबर ऑफ एटम, ठीक है। जैसे हम सीओ के लिए देखते हैं उसमें सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग, एसिमेट्रिक बेंडिंग, मतलब अलग अलग वाइब्रेशंस देख, ये तो सिंपल फॉर्मूला बताना चाहिए, वो अप्रोक्सीमेशन क्या बोलता है। नेक्स्ट जो वीडियोज़ उसमें देखेंगे हम कि रोटेशनल स्पेक्ट्रा क्या होगा आपका, वाइब्रेशनल क्या होगा, उनका हम डेरिवेशंस देखेंगे। तो I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। Thanks for watching my channel.